हेलो बच्चों, तो आज हम लोग पढ़ेंगे common multiples क्या होता है। तो common multiples आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर थ्री में, find first three common multiples of six and eight. तो हमें इसमें निकालना है तीन common multiples निकालने हैं जो सिक्स और एट में दोनों में आते होंगे। तो multiples मैंने आपको वीडियो में, लास्ट वीडियो में बताया है multiples क्या होता है, तो फिर मैं आपको यहाँ पे भी बता देती हूँ। multiples ऑफ थ्री क्या हो, multiples ऑफ सिक्स क्या होगा। multiples पहले कॉमन निकालने से पहले याद रखिएगा, पहले सबसे पहले हमें मल्टीपल निकालना पड़ेगा। सिक्स का मल्टीपल, एट का मल्टीपल क्या है। कॉमन मल्टीपल मतलब क्या होता है, जो इसमें भी आता है इसमें भी आता है, जो सेम होगा। तो मल्टीपल ऑफ सिक्स, सिक्स का multiples क्या होता है, तो हमको यहाँ पे सिक्स का टेबल लिखना पड़ेगा। मतलब जो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, जो रिजल्ट आता है सिक्स ट्वेल्व ऐसे, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, तो वैसे जो रिजल्ट आता है सिक्स ट्वेल्व एटीन, ये सब होते हैं multiples ऑफ सिक्स। तो multiples ऑफ सिक्स में क्या आएगा, सिक्स होगा, एटीन होगा, सिक्स होगा, ट्वेल्व होगा, एटीन होगा, ट्वेंटी सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ये सारे जो होंगे multiples ऑफ सिक्स हुए। तो वैसे ही हमको यहाँ पे क्या है, multiples ऑफ एट लिखना पड़ेगा। एट का multiples क्या हुआ, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी एट, ये सब क्या होता है, multiples होते हैं। तो यहाँ पे मैं multiples ऑफ सिक्स और भी लिख देती हूँ। यहाँ पे मैंने टेन तक लिख दिया, six twelve eighteen twenty four thirty thirty six forty two forty eight fifty four sixty. तो मैंने यहाँ पे सिक्स के टेबल में टेन तक लिख दिया। सिक्स टेन जा सिक्सटी होता है, एट टेन जा एट्टी होता है। तो मैंने अभी के लिए यहाँ तक लिख दिया। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, कॉमन मल्टीपल। तो यहाँ पे लिखना होगा common multiple, multiples of six and eight का दिया है, common multiples of six and eight. तो यहाँ पे देखना पड़ेगा ऐसा कौन सा नंबर है जो यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है, तो यहाँ पे फर्स्ट कॉमन मिल गया हमको, यहाँ पे फर्स्ट कॉमन ट्वेंटी फोर हो गया, ट्वेंटी फोर। उसके बाद देखिए यहाँ थर्टी है, थर्टी, थर्टी है, यहाँ थर्टी टू है, फोर्टी। इसके बाद देखिए यहाँ पे फोर्टी एट है, फोर्टी एट यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है फोर्टी एट। उसके बाद नेक्स्ट हमें देखना है, और तो कुछ यहाँ पे फिलहाल अभी है नहीं, तो सिक्सटी का आगे देखते हैं। सिक्सटी सिक्स, सिक्स के टेबल में क्या आता है sixty six, six into eleven sixty six, six into twelve, twelve six अभी हम लोग करेंगे। तो हम यहाँ पे अगर आपको कैलकुलेशन आता नहीं है तो यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट कर, कर सकते हैं। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स वन ज़ा सिक्स सेवन, सेवेंटी टू आ गया। तो यहाँ पे मेरे को कैलकुलेशन मतलब टेबल्स पता है तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है। अगर आपको टेबल्स अच्छे से याद नहीं है तो आप यहाँ पे कैलकुलेट रफ में कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सेवेंटी टू, सेवेंटी टू यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी सेवेंटी टू है। तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर आ गया, फोर्टी एट आ गया एंड सेवेंटी टू एक आ गया। तो याद रखिएगा common multiples मतलब क्या होता है, आपको जो सिंगल नंबर दिया रहेगा फर्स्ट उसका multiples निकालना है। Multiples मतलब सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स वन जा फोर्टी टू, सिक्स जा फोर्टी एट, ऐसे multiples निकालना है। वैसे ही एट का भी multiples निकालना है, मतलब एट वन जा एट, एट सिक्सटीन, एट थ्री जा एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, multiples निकालना है। तो इन दोनों में कौन सा कॉमन नंबर है वो होता है कॉमन मल्टीपल। मतलब common multiples ऑफ सिक्स और एट दोनों में कौन कौन सा twenty four, forty eight, seventy two, तो ये हुआ common multiples. तो वैसे ही हम लोग ट्वेल्व और एटीन का करेंगे। ट्वेल्व और एटीन का भी हम लोग multiple of multiple of twelve first निकालेंगे, उसके बाद मल्टीपल ऑफ एटीन निकाल देंगे, multiples ऑफ एटीन निकाल देंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ लिखेंगे कॉमन मल्टीपल, कॉमन मल्टीपल जो जो निकलता है, तो common multiples multiples निकालेंगे। तो फर्स्ट मैं ट्वेल्व और एटीन का टेबल एटीन का multiples लिख देती हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे multiples लिख दिया है ट्वेल्व का। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव जा फिफ्टी, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू, ट्वेल्व सेवन ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर, ट्वेल्व नाइन ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, ट्वेल्व नाइन जा वन जीरो एट, ट्वेल्व टेन जा twenty, twelve into eleven, twelve into twelve, twelve into three thirteen, twelve into fourteen, ऐसे मैंने सारा लिख दिया है। तो उसके बाद हमको क्या करना है, multiples पता लग गया। तो multiples पता लगने के बाद एटीन का भी मैंने वैसे ही multiples लिख दिया। उसके बाद कॉमन मल्टीपल लिखना है। एटीन इसके टेबल में आता नहीं है, एटीन थर्टी सिक्स देखिए थर्टी सिक्स इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। फिर फिफ्टी फोर इसमें नहीं आ रहा है फिफ्टी फोर। फिर सेवेंटी टू, सेवेंटी टू देखिए इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है। उसके बाद नाइन्टी, नाइन्टी यहाँ पे नहीं आ रहा। One zero eight, one zero eight इसमें भी आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है। तो common multiples क्या हुआ, थर्टी सिक्स हुआ, सेवेंटी टू हुआ एंड वन जीरो एट हुआ। तो फर्स्ट जो बड़ा नंबर होगा आप उसको देखिएगा, एटीन इसमें आ रहा है, थर्टी सिक्स इसमें आ रहा है कि नहीं, तो इजीली सारा आपको मिल जाएगा, आपको चेक करने में इजी हो जाएगा। तो फिर I hope आपको क्वेश्चन नंबर थ्री समझ आया होगा। अब हम लोग करेंगे question number four. Question number four में तो दिया है इसमें write all the numbers, question number four में दिया है write all the numbers less than hundred, सारे नंबर्स लिखने हैं जो हंड्रेड से कम हैं, which are common multiples of three and four. माने सारे नंबर लिखने हैं जो हंड्रेड से कम है और common multiples होंगे थ्री एंड फोर के। तो थ्री और फोर के common multiples जो जो होंगे जो हंड्रेड से कम है वो सारे लिखने हैं। तो first multiples of common multiples of three and four दिया है, तो common multiples of three and four मतलब क्या होता है, तो थ्री और फोर का common multiples दिया है, माने थ्री का सारा multiples लिखना है, माने थ्री का टेबल लिखना है जो लेस देन हंड्रेड जितने भी आते हैं, और फोर का सारा टेबल्स लिखना है जो लेस देन हंड्रेड आते हैं। तो वो सारा मैं यहाँ पे लिख देती हूँ आंसर में। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारा multiples थ्री का लिख दिया है जो लेस देन हंड्रेड है, मतलब three into thirty three ninety nine, less than hundred है ये। वैसे ही मैंने फोर का भी लिख दिया है, four into twenty four equal to ninety six, तो लेस देन हंड्रेड है ये। तो इसमें जो multiples होते हैं three six nine twelve fifteen eighteen twenty one twenty four twenty seven thirty, ये सारे जो होते हैं multiples होते हैं। यहाँ के जो नंबर्स हैं ये सारे, ये सारे जो रिजल्ट आते हैं वो सारे होते हैं multiples. जैसे ये four eight twelve sixteen twenty twenty four twenty eight thirty two thirty six forty, ये सारे multiples हैं। तो इसमें दिया है common multiples, जो इसमें भी है इसमें भी है common multiples. यहाँ से फोर से देखते हैं, फोर यहाँ पे नहीं है, एट नहीं है, ट्वेल्व है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये यहाँ पे ट्वेल्व है, यहाँ पे ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व एक मिल गया, सिक्सटीन नहीं है, ट्वेंटी, ट्वेंटी यहाँ पे।
तो यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया है जो जो common multiples हैं। तो यहाँ पे देखिए ट्वेल्व थ्री में भी है, फोर में भी है, ट्वेंटी फोर फोर में भी है, थ्री में भी है, थर्टी सिक्स भी है, फोर्टी एट भी है, सिक्सटी भी है, सेवेंटी टू भी है, एटी फोर भी है, नाइन्टी सिक्स है। तो फिर इसमें क्या है, common multiples कौन कौन सा आया, common multiples यहाँ पे आप लिख सकते हैं common multiples of three and four are twelve आया, ट्वेंटी फोर आया, थर्टी सिक्स आया, फोर्टी एट आया, sixty, seventy two, eighty four and ninety six. तो ये इतना common multiples आ गए। common multiples में बस आपको फर्स्ट multiples जो दिया रहेगा, फर्स्ट वैल्यू का multiples निकालना है, सेकंड का multiples निकालना है, उन दोनों में जो जो सेम है वो होता है common multiples. Multiples मतलब होता है टेबल्स, टेबल्स मतलब यहाँ पे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ये सारा मैंने लिख दिया। तो multiples क्या है थ्री का, थ्री है, सिक्स है, नाइन है, ट्वेल्व है, ये बस याद रखिएगा। Multiples मतलब होता है जो हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री वन जा थ्री, तो ये जो रिजल्ट आता है वो सारा होता है multiples. और common multiples होता है जो इसमें भी होगा इसमें भी होगा, दोनों में जो रहेगा वो होता है common multiples. तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करिए ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you.